तो फानले आसुस ने अपग्रेड करते है अपने नया लैप्टॉप सिरीज बेसिकली इनका यह गेमिंग का फ्लैक्शिप सिरीज है और इस बार यह नया ला रहे हैं जफ्रेस सिरीज के नाम से और जफ्रेस सिरीज हम दो सब को मालूम है कि बहुत कमाल की होती है और इसमें आपको RTX का ग्राफिक कार्ड यूज करते हैं जिसके वैसे इसका डिजाइन ने बहुत जादे इंपक्ट पड़ा डिजाइन के उपर और पर्फॉर्मेंस में आपको पर्फॉर्मेंस बहुत तगडी बढ़ गई है इस बार आसुस तीन लैप्टॉप अपना लाउंच करने गया था जितने भी लैप्टॉप के पर आपको बात करने वाले हैं पहले लैप्टॉप को नाए मैं आपको GL504 यह आपको प्राने वाले से अप्ग्रेड वर्जन है और दुसरा जो है जेफरस का आपको GX531 जिसके बार ही में हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले है और यह वाले लैप्टॉप मैं कवर करूँगा और जो थर्ड लैप्टॉप है वो है GX701 जो 701 है सबसे ज़्यादे एक्स्पेंसिव सबसे ज़्यादा पावरफुल और सबसे बड़ा मतलब डिस्प्ली के साब से बड़ा आने वाले है और इसमें कुछ कुछ चीज़े मे आपको वर्ड में और अगर बात करते हैं इन तीनों लैप्टॉप के कॉमन चीज़ के बारे में तीनों लैप्टॉप को काफी ज़्यादे स्मूद बना दे गया है गेम इस्ट्रीम के लिए इसमें आपको इंकोडर यूश किया गया है जो कि आपको इन्वीड़ का है और बेज़्ड है इन्वीड़ की ग्राफिक कार्ट पे जो सिरीज इसमें यूश किया गया है वो आपको H265 है जो कि पराने वाले H264 से बहुत ज़्यादा इंप्रूवड है और आसुसासा कहता है कि 25% ज़्यादा इंप्रूव है और अराम से काफी अचा काम कर सकता है तो ब बात करते हैं अपने दूसरे फीचर की जो कि आपको लेटिस्ट फीचर है यही जफ्रस सीरीज में इसका नामे रे ट्रैकिंग फीचर है और रे ट्रैकिंग फीचर मुझे बहुत कमाल का लगा लेटरली जितने भी गेमर से उनको मतलब की गेम खेलते हो कि इंप्रूव्मे आपको एक्यूरेट है और बहुत ज़्यादा रेलिस्टिक और नेचरोर फील देता है गेम खेलते हो एक एगर एक्जामपल लेकर बताऊं गाइस तो आपको एक बैन गेम खेल रहा था तो उसमें आपको पानी के जो फ्लो था उसके हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छा रिफ्लेक्शन बनके आ रहा था तो मुझे वो देखके काफी कमाल का लगा कि यह बहुत जाए रियलिस्टिक था और वो जब चीज़ों थी वो आसुस ने काफी ज़्यादा इंप्रूफ किया है और यह सब जो चीज़ें है यह आपको पॉसिबल हो पाई यह आपको AI टेक टेक्नोलजी जैसे इसका एक एक ग्जामपल देखे बताऊं तो जैसे कि हमने वो नाहीं शॉर्ट यूज करते हैं मोबाई में आपको क्या करता है कि तीन-चार जो शॉर्ट होते हैं उन सबको मर्च करके एक शॉर्ट बनाता है और आपको यहाँ पर चार-पांस शॉर्ट सबने ग्रिकार, यहाँ आपको एक रिडरेक्र को क्या करता है कि चाम करता है कि बहुत सारा सबस्क्राइब करेंगा करता है और आपको जो विज्वाल से वह बहुत ज्यादा इन्हैंस करेगा और बहुत कमाले करेगा तो आपको इस तो कहते है के एक्सप्रोजिव वीज्वल आपको एक्सपृरिएंस सो वह जीस बहुत अची होने वाले है उच्छी जए जो आपको गेम खेलते हुआ और GX531 के वारे में, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके स्पेसिकेशन से सबसे पहले बात करेंगा इसके डिस्पले की 15.6 इच का वही सेम डिस्पले आपको मिल जाएगा नैनो बेजल से जो पुराने वाला आपको यहां पे जो रिव्यू किया था उसके चाप से नैनो बेजल से 144 हर्ट का आपको रिफ्रेश रेट मिल जाएगा और एक चीज़ अच्छी है कि आपको 100% sRGB डिस्पले मिलता है जो कि बहुत अच्छी बात है और इसका डिस्पले एक्स्पिरेंस भी बहुत कमा लगा था इसको और एक लेवल इंप्रूफ किया है तो इसमें कोई कमी नहीं होगी लेकिन प्राइसिंग कितनी अच्छी होती है लेकि मेरे खायल से दो लाग की बीच में प्राइसिंग आगी अगर बात करते हैं प्रोसेसर की तो आपको यहां पर इंटल इंसाइड है मतलब कि i7 वाला एथे जनेरेशन प्रोसेसर मिल जाएगा जो कि सबसे लेटेस्ट वाला ग्राफिक का जो कि सबसे लेटेस्ट है और फ्लैक्शिप है मै अगर बात करते हैं इसमें आपको SSD की तो आपको आसुस डायरेक्ट आपको 512GB SSD के साथ जा रहा है त्योंकि मेरे खायल से सबसे अच्छा है इन्होंने काम किया है और SSD का जो आपको राइटिंग और रीडिस्पीड है वो बहुत ज्यादा एक्सेप्ट की लिए हाई है और जफरे सीरिस का आपको RTX जो ग्राफिक कार्ड वो बहुत ज्यादा नया है और फ्लैक्शिप है गाइस मैं फ्लैक्शिफ फ्लैक्शिफ बोल दे बहुत ठक जिया हूं इस लैप्टोप में क्योंकि हर चीज़े इसमें फ्लैक्शिप है अगर बात करते हूं से कीबोर्ड की तो वहाई आपको हमेशा की तरह RGB कीबोर्ड मिलेगा और कीबोर्ड की मामने में उन्होंने ज्यादा इंप्रूब्मेंट नहीं की है और आपको military grade ओले security भी पास किया हुआ इस लैप्टॉप में तो लैप्टॉप की durability भी बहुत अच्छी होगी और गैस अगर इन टरम्स नहीं किया था तो मैं उसके बार में कमेंट नहीं करूँगा लेकिन फुल रूव में पकी बाते इसको कवर करने वाले हम लोग और गाज़ बाग करते हैं पोर्ट की तो पोर्ट को याद रखना थोड़ा मुश्किल होता है जिसलिए मैं इस स्क्रीन को पर यहां प्ले परान इन्होंने अपने इंटर्नल हार्डवेर को दिखाया था जैसे मैं कहा सकता हूं कि फुली अप्ग्रेड़ेड टोसेसर लैप्टॉप ही है हर चीज अप्ग्रेड हो सकती है इवन कि आप उसका रैम भी अप्ग्रेड कर सकते हो अप्टू 32GB तक और आपको SSD भी अप् रही है तो गेम का जो एक्स्पीरेंस हो ओवराल बहुत ज़्यादा स्मूथ होने वाला है जो कि मुझे बहुत अच्छा लगा है तो बात करते हैं इंप्रूव्मेंट की तो इंप्रूव्मेंट आपको हर जगा देखें का डिजाइन में इंप्रूव्मेंट है हीटिंग इंप्रूव्मेंट है हीटिंग का इन्होंने काम किया है ऐसा कि डिजाइन के साथ ही हीटिंग को फिक्स किया है ब्यासे हीटिंग पुराने वाले में नहीं थी और अग्रेवकरा अख करने सीच के अच्छे होते हैं अच्छे होते है और और ले porque और मुझे लगता है कि मैंने फिर्स्ट इंपरेशन के साब साब को काफ़ी कुछ इंफ्रमेशन दे दिये और आपको पसना दूर्प पिस वीडियो को लाइक कर दो और आपको कुछ भी स्पेसिफिकेशन वाइस कुछ भी जानना है तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन दे दो बड़ में पिस्पशन दो आपको लगता है